नमस्कार अलत धार्मा स्वागत्षमक्रिष्णति मल्षिना अहिले सम्पून विश्शुको अर्थ वेवस्ता तहस नहस बनेकुछ कोरणा महमारीले निम्तियाएको यो संकट बाट ततकाल नेपाल को अर्थ तंत्र समेत अचुत देख्येको छाईना अहिले सरकारी ढुकुटी मा नेवित आउने आमदानी इस्तगीत भायको छा विविन शिर्षक मा प्राप्त होनी कर कमिशन राजशु लगायत का आमदानी हरू बंदभायका शन यो परिष्थिती मा सरकार माथी जन्तालाई राहात सरूप बस्तुत था शिवाको उपलब्दता बढ़ाउनू परनी दबाब थेगी न सक्मुछ ये शरी सरकारी डुकुटी विस्तारे रित्ती दई गय को बेला सरकारले अर्थ तंत्र सुधार का लागी किये गर्न सक्षता लागां आज को प्रस्तुती तर्फ़ एस्तो बिपात को बेला बेक्तिको संपती घर्धाई जान्छ यो अर्थ तंत्र को नियेम हो एस्तो शंकटले अर्थ तंत्र को सम्रचना गत चानोपनी बतकाई दिन छा तर तेही बतकियेको चानोबाट उज्यालो संभावना देखिन छन तेसाईले अर्थ बीधरू एसलाई चुनवती बंदा ठूलो अफसर भनी राखिका छन जुन संकटलाई अफसरकारूप मा सदुपय गर्णुपनी चुनवती सरकार का साम्मुन्ने चा तर यो बिपति मा भदकियेको अर्थ तंत्र को चानोबाट प्रकास मात्र हुईना उरीर बर्शात्मनी भेत्र पस्ना सक्ष यो नया बजेड तरजुमा गर्दै गर्दा सरकार्ली मनन गर्णुपनी बास्तवित्ता हो नेपाली अर्थ तंत्रमा को प्रभाव लगानी करता उपभोगता र समग्रमा बजारमा निराशा कोरोना मन्दी पछी कसरी चल्छ अर्थ वेवस्था कोरोना भाहिरस कोबीट 19 को महामारी नेंत्रन मा अउन अजय कती समय लाग्छ अत्तु पत्तु छैना जसले सम्पून विश्व को अर्थ वेवस्थालाई दोस्ष्रों विश्य उद्ध पच्छी कई बया बहा अबस्तामा धखेली दियेकुछ जुन प्रभाब्बाट नेपाल को अर्थ तंत्र विश्थारई प्रत्यक्ष प्रभाभीत बंड़ई गाये कुछ महामारी को असर नेपाल सम्मा आईपुगदा रोकोष संक्रमन निमिकरन गरदेई छेती कम गर्न अईले पूराई देश लगडाउन को अबस्तामा छ नेपाल मात्र होईन दक्षिनेशिया, एसिया, एरुपेली छेत्र का साथ है विश्षो का कईयू मुलूक अईले बंदी अवस्तामा छन यो डर लागदो महामारीले हुनसक्ने मानविय छेती कम गर्ना रद्रिगकालिन डुपमा अर्थ तंत्रलाई बचाउन का लागी अपनाई येको बेकल्प हो तर अईले अल्पकालिन डुपमा बंदा नेपाली अर्थ तंत्रमा कोरोना भाइरस को द्रिगकालिन प्रभाप कस्तो रहला बनीचा आशो सबई तिरा बेक्तभुमा थाले कुछ सरकार्चे युँ समा सवाल लाई अईले बनेशते बजेटको सवाल लाई द्यानदीन पर एंठाउमा शत्ता चल खेल मा लागया छा अने आपनो पाटी मते नवरा अवु पाटी लान फुटाउने दाउमा लागया छा तो इस अबही एदाखेरिया अईडिसमा को राइनत सबस्क्राइब है अवर वश्मा बष्णी हरु को सबस्क्राइब ले आर्थिक रूप मा देशमा भायवातार को राइनती पर्ति वर्तिक्षन राइनता बर्तिक्षन और मा चैन आपने जगर्णा मस्ति हुने लाई तीन आऊँ दिन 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 आमी अप्ठारो शंकत्ना ल बेला आफनो परिवार को समाज को डेश को रबभिश्व कई बारे माँ चिन्ता रचासो लेनु मान विए सभाव हो तेश्मा पनी लामो समय घरमा फुर्षदिलो भाहेर बस्ता एस बारे थब चिन्ता रचासो बरदेगायको छा यो महामारीले बिश्वलाई कती असर पुर् यो महामारी को प्रभाप कोईली सम्म रहंचा बनी निस्चित न रहेको र प्राकृतिक प्रकोप युद्ध महामारी जस्ता प्रकोप पछी अर्थ तंत्रमा देखीने चुनवती का आयां केलाईर बजेट तर्जुमा गर्णुपनी समयमा शरकार रहेको बिग्जी हुले नि तर्जुमा बंड़ो नि देखीने चीकी साहरी पिछी अर्दर बंढी कोई खाली का अवेशट का प्रकोप नाचगे केला। । हैंno गटना लिया के दिखानी की कि तर क्यों गजा रहनने हिंدي अध्य हैं घो रहते सव्षंद काम से हाँएं रोग्यों लिए क्यों सुधार संद़ मंता बर्चित बह में। बिग्यहरु का अनुसार एस्तो विपत्ती को समयमा अर्थतंत्रमा देखिने मंदी र गती फरक फरक होंचन। तेशे का आधार मां मंदी बाट अर्थतंत्रलाई बाईर निकालना लागने समय पनी फरक फरक होंचन। बिपत्तिको तुलाना मा देखिने सवेग भंदा उत्तम अवस्ता, मधेम अवस्ता र खराब अवस्ता को विशलेशन पचही, अर्था तंत्रमा मंदी को प्रभाब विश्तापन को विकल्प अपना उनु परछा। यो नेपाल को अर्था तंत्रको अईले को मुख्य चुना यह चाहरा है, आफ भान ते ला नेवादी रावा पशेका थी देशकार आज़ दर सहाँ है चाहा है चल्पल गर तेशखको इम्पाक्त को ती उना शखे अपर निगरा हैं, एक अधुए आकछा धुए आमने गळल पर चाही इंदिया को लागप मांची फ़र्क हैं नाथे जन्सकेल आवार करा दोलाइन करद दोल नाथे कि अ क्यात कर दोलाए प्रज रेग्ट, पाइसे दोल ही पंधियों, तो विजया आगे अबुझादे थे थीद सकतर लैङ़ायों, सबाब्सक्राइब में किन दोलाइ भाख अजिए और भाषर दोलाइन सब्सक्राइब अच्छा फरेकार आउसर कथी समय चलनी हो धाचा इन तेशो आले यो कथी बंद बयार जानी हो इस्टिक्रीमा कथी यह फरेकार आउसर एशको एउड़ा आंकलाण जाए गणनु पर्छा प्राइवाट स्रेक्टर का जाइँ बंद बया का फैक्टी यह होटल रेस्टुरेंट लार मांचई आपलाए जाए आहमिले चईट समल तीमय अदले तलंब खाल बने हो अधिन इवह बने होएना अहिलेको महामारीले नेपाल को अर्थतंत्र मा ततकाल थूलो मंदी न लेऊं न सक्षा रेकाई पटक थूलो छेती न देखी न सक्षा ठूलो छेती नभायको अवस्तामा नेपाल को अर्थतंत्र प्रती मानिश को आकर्शंद्र लगाव निरंथर बढ़ न सक्षा एसका निम्ती सरकारले लगानी आकर्शीद गरनी निती लेऊनुपानी बिग्यहर को बुजाई छा इसलिए आमरों अर्थतंत्र मां नखरात्मक प्रवाथ पार्शन हैं यसलिए आमरों सिस्थम लाइने तर्माधि पार्शंद्र में संभाव मैं सो देसलिए गर्वाके लिए आमिलाई यह कोरणाले यह उटा अफसर पनी बिन सक्षा अई जुन आमरा मांजी यह बाखा पहरा आलुछं तिनेवलाई भराबारा बनाउनी आमिले आकमा निर्वल अर्थतंत्र मां मुलुक लाई अगाली बढ़ा हुए यह उटा अफसर पनी आमिलाई भर सक्षा तियस दिशाना सरखाले कियावल डोकुमेंट महाईना कारेनों निलीक साबले सरखाले चानी पुजरा आमरे ताम पर देसलिए पनों अनुद्पाद आमिले चाहिए पैष्या किरिये ज़्यर्य समय किर सुकूम्आ से अगडा तो अगाशिता थे आमिलाई पार हुए तो धिलीकानादी को आईप को परती बेर अन्साम जिता पाइप उसर तर देलीकानादी को आपको भारे चूल्परावाई आः पाईनादी त्यायं नेपा आय बाहेक विश्चो का ठुला अर्थातंत्र युक्त मुलुकमा अले नहीं आर्थिक मंदीले ठुलो प्रभाव पारी सक्योकोष, जैई अर्थातंत्र मा एकई पटक ठुलो नक्षान होंदा मंदी पछी लाबो समय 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 मनोवई ज्यानिक त्राश अर्थातंत्र मा बाकी मा निर्वार बनाऊन अब विशेश कारिकम लियाऊन सके लगानी करता उपभोगता रस्षमग्र बज्जार को दारना तत्कालाई साम्मान्य अवस्तामा फर्की न सक्षा दिश्मा पनी नेपाल का लागी अईलेको यो प्रको पट्टक के नौलो है नौ 2066 साल को राजनितिक आंदोलन 22 साल देखी 2062 साल सम्मको सस्त्र युद्ध, 2063 को आंदोलन विविना जातिय चेत्रिय आंदोलन पच्छिलो पटक 2072 साल मगयको बिनासकारी भुकम्प, ततकाले भारतले लगायको नाकाबंदी जस्ता ठुला अनिच्चित्ता र युद्ध को स सरकारले प्राथमित्ता निर्धार्न गरे र वजेट बिन्योजन घर न सकेमा नेपालमा लगानी करता हरू नेपाली बजार अनि नेपाली उपभगता हरू पतकाले पहिलेकाई लएमा फर्की न सक्छन। गिनकी कोरोना महामारी अगी हामिशन जुन जुन पुर्भाधार थिये तेही पुर्भाधार तेही सम्रचना र तेही प्रविदी अईले येथा इस्तिति माशन। पथापी विश्व श्रम बजार मरायका नेपाली ले पठावने रेमिटेंस, उरालो लागनू अनि मुलुक वित्र आंतरिक रोजगारी का अफ्सर गुम्नू आमरो अर्थतंत्र को अगेलती राको मुखे चुनौती हो। विज्वर का अनुशार उपवग प्रेश्व माधारीत अर्थतंत्र हामरो शीमा हो यो सरकार ले बुज़नू परशा। अर्थतंत्र को अर्थतंत्र में नेगेटिव भईन आता सम्मा आमीदे नया नियुक्ती बंदे गराउं। कि अधिरिक्ता सुवित आरू कट उती गराउं। आर्मी पुजिस्को अईले कबस्ता हो बनी यो गर्नापनी बनना गराउं नता। कि अधिरी कोविट्मेंधा गर्नापनी चाह उला नि यही काम लाई फेरी काम लाई पुना विन्यास गरे वाने पुना परिवासित गरे वाने काम गर्नापनी जनसक्ती आजापनी छो। कि अधिरी कोविट्को परभाग को संद्रमा तला है ता इस्तानिया तॉमा काम चाहिं उदो रहाचा, मांचे चाहिं दो रहाचा, तर संगिया सरकार्ना आमीले एती दे रहाई कार्मचारी को यो बोज है रहाएका शूं। योटा कारे लाएमा एक जनाले हुने कामा आठार जना मांचे अरू रहेका शूं। असात्ते छूलो जन सक्ति आज बशिराचा, यो कांशिरार दाल्सार को पर्तिवेदन पिनि तयो पर्शासनिक स्थरको सुदार को यो निजामती एना उनिवेदामा तेला काई रिखेक् अहीले विश्य बजार मां रोजगारी को अबसर मां कमी आएको शूं। विश्य बहर रहेका नेपाली हुरू एसको प्रत्यक्षे प्रभाप मां परी राखे काशन। उनिहरू कुनेईपणी अबस्तामा नेपाल फर्की नसक्षन रा एसको असर उपभोग शेमातामा अनि इस्थानी बजार मा पर्ना सक्षन। बिलाशिता को सामान को उपभोग मां कमी आउँदा एसली बर्षों देखी को मुल्लू को ब्यापार घाटामां कमी आउँँछ। रेमी ट्यानिस्त्र ब्यापार घाटा एक कई फटक गहर्दा आंतरिक उत्पादनले प्रति स्थापन गर्ना सक्षनी अर्थ तंत्रको अफसर शिर्जना हुन्छ। इसका निन्ती किर्शी छेत्रमा राज्ये को लगानी बदनू जरूरी शा। शक्षेनों तेस अज़वनी विकास निमाडना यो विकास निमाडना पशिशा कुनी अर्थ ते लाएज अज़वनी बड़ामनों बच वन्मे तिरा जानना पर छो अनि मात्रे अजिए सक्षी जोनना सक्ष। जरू आए जाना पनी जाहां जाना चैने अमरोध है यो व्यवारी केंद्र हो अगुछन तिन्माई यह अलिकाती फोकस करें आमले तेदा तिरा जी प्राफंटाइज शके होने तेले चैने कोले राम युगता कु राजमा प्रगाती कु प्राजम लियामनों शक्षा बने इस बाट नेपाल को अर्थ तंत्रली प्रसस्ताई संभावना पहिचान गरना सक्षा एस बाहिक परेटन शित्रमा तत्काल का लागी बयाबह अफसर र असर दिखिये को छा विकसीत मुलुक बाट तत्कालेई परेटक करू नेपाल भ्रामनमा आउने संभावना अत्तिनते थोराई शा तर सरकारले प्रभावकारी निती तरजुमा गरना सक्षा येसलाई आंतरिक परेटनली विस्तापन गरना सक्षा र मुलुक आत्मा निर्वर्ताको बाट तरफ उन्मुकुन सक्षा बिग्यहरुका अनिसार आंतरिक उत्पादन बडाहनु पर्चा बननी नया चेतना संचार भहेको यो संकट को समय मुलुको आर्थ थंत्र र जीवन सैली पुनर सम्रचना गरने एउटा अरको महत्तो पुन अफसर बनना सक्षा यही संकट को सदुपय गर्दै उपबग्य बस्तुको उत्पादन बडाहिर आत्मा निर्वर्वर्वन शक्किन छा र शुरक्ष्या तथा सुबिधा का लागी आपनो मात्री बनी छाडे का हुलाई सोदेश मैं आये आर्जन को काम मा जोडन शक्किन छा एशका लागी सरकारली बजेट बिन्योजन गर्नों पर छा तिनकी कोरोना को महामारीले संसार मां सुरक्षित ठाउं कतई पनी छाईन बन्ने चियतना विकास गराई शक्किको छा यही चेतना को परिणाम बविश्यमा छेमता भायका नागरी करू बाहिरी नेक्रम पक्कई पनी निरुद्शाइद होनेशा देश भित्रई सुधार रो नया शिर्जना को अप्सर देखीनेशा एसका लागी पनी सरकारली अगीशार नी अर्थनीती महत्तु पुना होनेशा हो यो कोरोनाले लियायको संकट सदुपय गर दई हामिले रेमिटेंस मा निर्वर जनसंख्यालाई किर्शी मा आत्मनिर्वर बनावन सक्यों भने बर्षों देखीको बाजो जमीन मा बाली जुलने छा घडेरी मा प्लोटिंग वैराखेका जमीन हरू अन्न भंडार बनन सक्षन प्रशस्ताई रोजगारी शिर्जना गर्न सक्किन छ देश भीत्र अनि साना तथा मजोला उद्धोग व्यापार बेवसाई मा यूबा स्रम सक्ती आकर्शीत हुने छन तर राज्जेले एसको बातावरण बनाई दिनू पर छो अब कुरना को महामारी संग संबंदीत प्रसंग जुन महामारी का कारण आमी चैद एक हारा पछी निरंतर लगडाउन को सामना गरी रहेका छो काटवाणों पस्ने को लर्को रोकिये ना पई तालिस दिन मा अस्सी हजार हुन्दा बड़ी भित्रिये नाकमा लापरवाही सहर मा श्रंकमण को तास सरकारले कोरोना परिक्षण को दायरा फराकिलो न बनाई चैत्र एगारा येता लगतार लगडाउन लम्माई रहदा संगिया राजदानी कारण चार्ण चार्णे र बिबिन्न जिलाबाट कारण बित्रिये नेको संख्या रोकिये को शाइना बैसाक एगारपची 27 आक अवदीमा 3100 बंदा बड़ी सवारी साधन कारफण उपत्यका बित्रिये का संबने यही अवद्यमा 34325 सवारी बहिरीये का संब कारफण बित्रेका देरे सवारी साधनले खाद्यान न तरकारी इंदन लगायत अतियालसेक समागरी डुआनी गरेको वाय पनी लगडाउन को समयमा यसरी सवारी आउजव गर्न दिनु नै अहीली उपत्यका का लागी समस्या बन्न थालेको छा सरकाले पट्टक पट्टक लगडाउन थापे पनी यही दुईसाता को अवदिमा एकलाक 78864 जनाले गाडिमा तेथा 17,699 जनाले पईदले उपत्यका छाडेका सन अहीले पनी पट्टक लगडाउन थापनो अगी सम्मक बिवरण में दैनिक अउसत 5600 जनाले बिविन्न नाका बाट काश्रन्डों पशी रहेको देखियेको में सरकाले बईशाक 25 पची मात्र सिमा नाका में कड़ाई गर्न थालेको छा च उतरफी विरोश्चुरुवाय पच्छी केही दिन यथा जनप्रतिनी दी प्रसासन प्रमुल्क रा सुरक्ष्य कर्मिको बिशस्टोलीले नाका हरुको अवलोकन गर्येको छा रा काश्रन्डों को नागढ़ूंगा तथा बक्तप्रको जकाती नाका मा उपत्यका भित्र च उतरफी ने यात्रुको ब्रिश्टित बिपरण टिपन धालियेको शा उप्रत्यका बाट बाईरीने गाडिले बने परिश्टिती अनुसार सजीले छाड़ेको देखिन शा येसरी पट्टक पटक लगडाउन धपने तरा कोरोना संक्रमित बेट्टियेका बिविन्न जि एकजार सा से उंननाईस सवरी सा दन मैं repentance चारहजार date डीसे अड़्शोटि यात्रू उपद्टका बीत्रिएको देखियेको शा बुदाबार ने लगडाउन के बेला उपत्यका बाठ एकजार शासे अर्टीस सवारी साधन में चाराजार पांचे शाजानाले उपत्यका छाड़ेका शन् लगडाउन पुनह थपिये पच्छी पनी योक्रम रोकियेको शैना संख्यामा मात्र कमी आयेको शा उपत्यका बित्राई पनी अत्यावसेक सेवा बाहेको काम मा घरबाईर ननिसकन आभवान गरिये पनी दैनिक 1500 सवारी साधन में 3000 यात्रो आवजाव गरि रहेका शन् ये सरी बई रहेको अना आवज सेक्र असुरक्षित आवज जावत ले संक्रमण को जोखिम बड़ाई रहेको शा तेसमा पनी उपत्यका बाहिरका प्रभावी जिल्लाहरु बाटा समेच सुरक्षित छेत्र खोजदे राजदानी काठवन बित्रीने क्रम नरोकिये काले राजदानी असुरक्षित बंदे गवएको निसकर्षा कोबिट नियंत्रान उच्चाइस्तर्य समितिले निकालेको तेसे को आधारमा सरकाले जेस्ट पात्समा का लागी लगडाउन बडायको हो अज़़ प्रभावकाले रा सोसाप्का गण्गले अवाडी बंडने यही ने आज़े को छाथ राज़गा अनुसार एक साता येता कार्फरंड बाटना बाईरीने को संख्या क्रम सा गळदे गवड़े को सा वने भीत्रने को संख्या बिस्तारे बड़े को सा येसलिए कार नाकामा शुरक्ष्या कर मिले चेक जाच बड़ाय काशन। लगडाउन उलंगन गरने बेक्ती रा सवारी नियंत्रन मा लिने तथार जता बाचा आयको तेते फरकाई दिन थालिये कोशा। प्रहरीको बिबराण अनुसार पचिलो पटक लगडाउन को अवदी थपनो अगिलो दिन बुदावार देस्पर लगडाउन उलंगन गरने 3340 दना कारवाई मा परे। मुल्चडगत थास्ती में नाकामा कड़ाई गरन थाले पचि बिहिबार रा सुक्रबार यो संख्या वात्तै घट्यो। जबकी प्रहरीले लगडाउन शुरुबाय पचि चैत्र एगार यता एक लाक 31,900 बेगती रा 69,300 बन्ना बड़ी सवारी साधनलाई नियंत्रन माली एक देखिन श्या जस्त्मा 1,3005 बेगती रा 2544 सवारी साधन काफ्टन्ड उपरत का भीत्रिये काशन। येसरी मुलक का अधिकामस संबेदंचिल नाकामा निग्राणी नबड़ाउदा एक जिला बाठ औरको जिलामा प्रवेशकरने अरको स्वास्त बिबरण यात्रा बिबरण रा बेगती गद बिबरण संकल न गरीदा येही लापारबाही ले बोली महामारी को रुपली न सक्छ बंदै सरकारला बिग्य हरूले संबेदंचिल बनना सुजाब्दी रायका शन तरन लगडाउन उलंगन गरने बेगती र सवारीको संख्यामा कमी आयको सा न बिबिन बाहाना ता बाध्यताले एक जिला बाठ औरको जिलामा जाने हरूने रोकिये का शन यो लापारवाई सचिये न बने संग्या राजदानी कार्फंडु समेत संक्रमण को चपेटामा परने सा यही 25 लाख इस्ताय बासिन दात था त्येतिने संख्यामा चलाय मान जन्चंक्या रहेको कार्फंडु मा यो संक्रमण को जिलको देखियो बने त्येसलिए बया बहरू ली न सक्षा यो लगडाउन ले निम्न बर्ग का जन्तामा भुकमरीको अबस्ता निम्त्याई राखे कुछ मा देम बर्ग को संपती निरंतर गटी राखे कुछ धनीर गरिद बीज को खाडल जन्चंक्याई बड़ी राखे कुछ यो सरकारले नया अर्थ निती मार्फत संबोधन गर्णपानी विशाई हो हवस्ता अलगधार को आजको समय शक्यो कारिकम का संदर्व मा तपाई का कुनई शुजाप, सल्लाहा अनी प्रतिकिरियाद शन्वने हामिलाई टेलीफोन नमर 4-0-6-5-3-6 अथवा मोबाईल नमर 9-2-0-2-0-6 मा संपरक गर्णपानी शक्न हुन्च यश्ताई अलगधार इमेल चानल्स आट जीमेल डाटकम मा इमेल पनी गर्णपानी शक्न हुन्च आमिलाई तप्पाईले फेस्बूक रा ट्वीटर मा पनी फालो गर्ना शक्न हुन्च आज अको कारिकम बाट अलगधार को सम्पून युनिट लाई विदा दिन होस नमस्कार करता हुआ पनी बाटकम मा इमेल प्रण अनल्स आट